तो दोस्तों अब हम आ गए हैं प्रशादम बवीता जी के यहां पे और जैसे आप देख रहे होंगे काफी कलेक्शन है इनके पास में अडिनियम का और नेक्स्ट जो हम विजिट करेंगे वो विजिट करेंगे नील कमल नर्सरी की नील कमल में जो हैं इंडोर आउट्डोर लास्टली जो है स्क्रेनिक के तो सब देख रहे होंगे स्वैैनिक प्लास्टिक और इस तरीके से जो है काफी सारी स्टॉम्रेप आप अब लोगों को कि किस तरीके से कलेक्शन है अभी जो यहां लगा हुआ है उसके अंदर तो दोस्तों फिशिन जो अब हम लोग पूरा इरिया कवर किया कोशिश करी आप लोगों को जो जो लोग भी फ्री थे उनकी स्टॉल्स पे उन लोगों से आपकी बातचीत करवाई उन लोगों से मिलवाया और उन लोगों के जो हैं प्रोडेक्स जो उन्होंने डिस्पले में लगाए हैं वह सब आप लोग